Hello everyone, welcome back. आज हम बात करेंगे under absorption of overheads की और over absorption of overheads की, कि कौन से केस में हम under absorption बोलते हैं और कब हम over absorption बोलते हैं। इसको समझने से पहले सबसे पहले हमें एलोकेशन, अपोर्शनमेंट और रीअपोर्शनमेंट का मतलब पता होना चाहिए कि एलोकेशन ऑफ ओवरहेड का मतलब क्या होता है, apportionment of overhead का मतलब क्या होता है एंड रीअपोर्शनमेंट ऑफ ओवरहेड का क्या मतलब होता है। ऑलरेडी वैसे मैं इसके ऊपर एक वीडियोस बना चुकी हूँ, बट फटाफट से क्विक रिवीजन कर लेते हैं जिन्होंने वीडियो नहीं देखा है या जिनको अभी भी कंफ्यूजन है। देखिए, एलोकेशन कहाँ पे यूज करते हैं? जब हमें कोई पर्टिकुलर एक्सपेंस पता है कि ये कौन से डिपार्टमेंट को बिलोंग करता है। तो फॉर एग्जाम्पल हमारे पास तीन डिपार्टमेंट है, department A, department B and department C. और ये जो डिपार्टमेंट है ये प्रोडक्ट है, तो प्रोडक्ट ए हम सेल करते हैं, product B and product C, हम तीन प्रोडक्ट सेल करते हैं। और हमें पता है कि इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस क्वेश्चन में मुझे गिवन है कि इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस जो है वो ए के कितने हैं, बी के कितने हैं और सी के कितने हैं। तो जब मुझे पता है कि ए का कितना इलेक्ट्रिसिटी चार्ज है, बी का कितना है और सी का कितना है, तो मैं सीधा उसको क्या करूंगी, एलोकेट कर दूंगी उस डिपार्टमेंट में। तो सीधा हम इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस लिखेंगे और ए के सामने ए का इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, बी के नीचे बी के इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस और सी के नीचे सी के इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस। इसको हम बोलते हैं एलोकेट करना। उसके बाद होता है apportionment of overhead. कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं, कुछ ओवरहेड ऐसे होते हैं जो कि कॉमन होते हैं, जैसे कि रेंट पे किया। अब हम ये जो प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर करते हैं ये पूरी एक बिल्डिंग के अंदर हम मैन्युफैक्चर करते हैं, जिस पूरी बिल्डिंग का जो रेंट है वो हम कॉमन पे करते हैं। हम ऐसे नहीं कहेंगे कि सर ये ए प्रोडक्ट का रेंट है, ये बी प्रोडक्ट का रेंट है और ये सी प्रोडक्ट का रेंट है। तो जो भी हमारा लैंडलॉर्ड होगा हम उसे पूरा एक प्रॉपर रेंट देते हैं, एक अमाउंट का रेंट देते हैं। हमें क्या करना होगा, अब इस रेंट को जो है वो तीनों प्रोडक्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा in a certain, on a certain basis. तो उस बेस को हम चूज करते हैं कि कौन सा बेस जो है वो सही रहेगा इस रेंट को अपोर्शन करने के लिए। तो यहाँ पे रेंट को अपोर्शन करने के लिए कौन सा सही रहता है, area occupied by respective department. तो ए ने जो है कितना एरिया ऑक्यूपाई किया है, बी ने कितना एरिया ऑक्यूपाई किया है और सी ने कितना एरिया ऑक्यूपाई किया है, उसका हम रेशियो निकाल लेते हैं। तो मान लेते हैं इनका रेशियो जो आता है वो आता है two is to two is to three. तो ये इस रेशियो में एरिया ऑक्यूपाई करते हैं। तो जो भी हमारा रेंट होगा उसको हम इसी रेशियो में डिपार्टमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, जिसे हम बोलते हैं अपोर्शनमेंट। तो ए के नीचे आ जाएगा ए का रेंट, बी के नीचे बी का रेंट और सी के नीचे आ जाएगा सी का रेंट। इसके बाद होता है रीअपोर्शनमेंट। रीअपोर्शनमेंट हम कब यूज करते हैं, जब हम प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करते हैं या प्रोडक्ट्स में डील करते हैं और उन्हें सपोर्ट करने के लिए हमारे पास सर्विस डिपार्टमेंट होते हैं। तो मान लीजिए कि हमारे पास तीन प्रोडक्ट्स हैं जिनको हम मैन्युफैक्चर करते हैं और इनको सपोर्ट करने के लिए हमारे पास दो सर्विस डिपार्टमेंट है। ये कोई भी सर्विस हो सकती है, चाहे रिपेयरिंग की हो, पावर की हो, कैंटीन हो सकता है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट हो सकता है, अकाउंटिंग डिपार्टमेंट हो सकता है, गुड्स प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है।
अब ये जो डिपार्टमेंट होते हैं हमारे सर्विस डिपार्टमेंट, ये इनको सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अब मार्केट में जब हम सेल करते हैं तो प्रोडक्ट को सेल करते हैं, तो जो इनकी कॉस्ट होगी वो इसमें भी तो जानी चाहिए। इनका जो कॉस्ट लग रही है, जहाँ पे सर्विस डिपार्टमेंट वन में जो लोग काम कर रहे हैं, मशीन्स है, इलेक्ट्रिसिटी बिल है, इन सबकी जो कॉस्ट है, मान लेते हैं कि वन लाख रुपए की इसकी कॉस्ट आती है और इसकी कॉस्ट टू लाख रुपीज आती है। तो ये वन लाख रुपए की कॉस्ट हम कहाँ से रिकवर करेंगे? इस कॉस्ट को जो है हम इन सारे डिपार्टमेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, जिसे हम बोलते हैं रीअपोर्शन करना। तो रीअपोर्शन मतलब कि जब हम सर्विस डिपार्टमेंट के overheads को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं इन द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, तो हम उसे बोलते हैं रीअपोर्शन करना। क्योंकि सर्विस डिपार्टमेंट में जो कॉस्ट लग रही है मेरी टोटल थ्री लाख रुपीज की, वो मुझे इन प्रोडक्ट से ही गेन करनी है, वापस से उनसे लेनी है। नेक्स्ट होता है ओवरहेड रेट पर। अब देखिए, जब मैंने सारे प्रोडक्ट्स को उनकी कॉस्ट दे दी, डिपार्टमेंट ए को भी, डिपार्टमेंट बी को भी और डिपार्टमेंट सी को भी, तो सारी कॉस्ट देने के बाद मुझे कुछ फिगर मिलती है जो मिलता है मुझे टोटल ओवरहेड, कि डिपार्टमेंट ए से कितने टोटल ओवरहेड हुए during the year, department B के ड्यूरिंग द ईयर कितने ओवरहेड है और डिपार्टमेंट सी के ड्यूरिंग द ईयर कितने ओवरहेड हुए। तो टोटल ओवरहेड मुझे पता चल जाएगा कि ए का कितना, बी का कितना, सी का कितना। इसके बाद जब हमें overheads पता चल जाते हैं तो हम एक रेट निकालते हैं पर। अब देखिए यहाँ पे पर मैंने के आगे मैंने कुछ लिखा नहीं है। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप इसे लिखेंगे, या तो ये पर आर भी हो सकता है, ठीक है, या तो ये लेबर आर भी हो सकता है, या फिर मशीन आर भी हो सकता है, या फिर पर यूनिट भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है कि आप रेट जो निकालना चाहते हो ओवरहेड का, वो किस बेस पे निकालना चाहते हो। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन ने मुझे बोला कि डिपार्टमेंट ए का जो ओवरहेड आया है वो वन लाख रुपीज है और डिपार्टमेंट ए जो है पूरे साल हमने वन थाउजेंड यूनिट्स मैन्युफैक्चर की, तो मैं कह सकती हूँ कि मेरा जो डिपार्टमेंट ए का ओवरहेड रेट है वो कितना है, हंड्रेड रुपीज पर यूनिट। तो यानी कि ये मेरा क्या आ गया, एक ओवरहेड रेट आ गया पर यूनिट का। अब हम इसी को यूज करते हैं overheads को एब्जॉर्ब करने के लिए। तो मैं अज्यूम कर लेती हूँ कि ये जो मेरा सिनारियो है ये 2019 का सिनारियो था कि 2019 में मुझे पता चला, जब मैंने अकाउंट्स वगैरह पूरे प्रिपेयर कर लिए तो मुझे पता चला कि 2019 में ए डिपार्टमेंट के जो overheads थे वो 1000 थे और हमने जो यूनिट्स मैन्युफैक्चर की थी वो 1000 की हमारी प्रोडक्शन थी। तो हमारा ओवरहेड रेट निकल के आया हंड्रेड रुपीज पर यूनिट। अब मुझे 2020 स्टार्ट होता है और मुझसे अकाउंटेंट आके पूछता है कि मैम हमें accounting करनी है, हमारा सेलिंग प्राइस क्या होना चाहिए। तो मैंने उसे बोला कि देखो हमारा जो ओवरहेड आया था पिछले साल वो हंड्रेड रुपीज पर यूनिट आया था, इस साल तुम कितना एक्सपेक्ट कर रहे हो कि कितना हमारा जो है वो प्रोडक्शन, हमारी कितनी सेल जो है वो हो सकती है। उसने कहा मैम पिछले साल हजार यूनिट्स जो थी वो हमारी बहुत अच्छी सेल हो गई थी, तो इस साल हमारी ज्यादा की उम्मीद है, तो हम क्या करते हैं फिफ्टीन हंड्रेड की प्रोडक्शन करते हैं। मैंने कहा ठीक है पंद्रह सौ की प्रोडक्शन कर लो। पंद्रह सौ की प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग अगर मैं हंड्रेड रुपीज जो मेरा रेट पर यूनिट था अगर मैं उससे मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे मिल जाएगा मेरा ओवरहेड एक्सपेंस फॉर 2020। ये मेरा 2019 का था जो कि एक्चुअल था कि 1 लाख रुपीस के मेरे overheads आए थे, जो मैंने जब मैंने 1000 की प्रोडक्शन की थी तो मुझे पता चला कि मेरा 100 रुपीस पर यूनिट का ओवरहेड हुआ था पिछले साल। इस साल मुझे मेरे अकाउंटेंट ने बोला कि मैम 1500 यूनिट्स हम मैन्युफैक्चर करते हैं, तो मैंने कहा ठीक है भाई 1500 यूनिट्स मैन्युफैक्चर करेंगे और एक यूनिट का ओवरहेड आता है 100 रुपीज़, तो टोटल कितना मेरा ओवरहेड हो जाएगा 1,50,000 रुपीज़। तो जब हमने कॉस्ट शीट बनाई तो मैंने उसे बोला कि ठीक है भाई जब हम प्राइस सेट करेंगे ना तो हम 1,50,000 को ओवरहेड सोच के फिर हम प्लानिंग करते हैं। भाई प्लानिंग कैसे होती है? प्लानिंग तो पिछले साल के एस्टिमेट को रख के होती है, जो पिछले साल हमारी एक्चुअल फिगर्स थी हम उन्हीं को यूज करते हैं फ्यूचर के लिए। तो मैंने इस 100 रुपीज के ओवरहेड के भरोसे 1.5 लाख का सोचा था कि मुझे ओवरहेड हो जाएगा, और इसी के अकॉर्डिंग मैंने प्राइस डिटरमिन करा कि हमारा जो सेलिंग प्राइस होना चाहिए वो इसी के अकॉर्डिंग मैंने सोचा कि मेरी इस साल भी यही कॉस्ट आएगी। बट जब पूरा साल खत्म हो गया, मेरे पास मेरा अकाउंटेंट आया, उसने बोला कि मैम ये 1,50,000 हमारे जो ओवरहेड हमने सोचे थे ना वो 1,50,000 नहीं हुए, 1,70,000 हो गए। मैंने उससे पूछा ये 1,70,000 कैसे हो गए? उसने बोला कि मैम जो हमारा फ्यूल था ना उसकी कॉस्ट बढ़ गई है, हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी थी उसकी कॉस्ट बढ़ गई, हमारे जो सुपरवाइजर थे उनकी सैलरी बढ़ गई, तो इस तरीके से जो हमारे कुछ एक्सपेंसेस थे वो इंक्रीज हो गए हैं इस साल। इसकी वजह से जो हमारी ओवरहेड कॉस्ट है वो इस साल 20,000 से बढ़कर आई है। तो हमने क्या सोचा था, हमने सोचा था 1,50,000 होगा और हुआ कितना 1,70,000। इसको हम बोलते हैं under absorption. हमने कम एब्जॉर्ब किया ना, आप देखो आपने अंडर अपने ओवर किया है कि अंडर किया है, हमने कम एब्जॉर्ब किया तो हम इसे क्या बोलेंगे, under absorption. तो under absorption कब होगा, जब हमारा एक्सपेक्टेड जो होता है, या फिर आप इसे बजटेड भी बोल सकते हो कि जब हमारा बजटेड कम होता है एक्चुअल से तो उसे हम बोलते हैं under absorption, कि हमने अंडर एब्जॉर्ब किया। अब ये 20,000 रुपीज क्या हो जाएगा हमारा under absorption. दूसरा सिनारियो क्या हो सकता है, हमने सोचा था, हमने प्लान किया था कि 1,50,000 के हमारे overheads हो जाएंगे, बट जब मेरे पास लास्ट में डेटा आया तो मुझे पता चला कि मेरे जो overheads है वो one forty thousand, one lakh forty thousand के हुए। अब मैंने फिर अकाउंटेंट से पूछा कि हमारे ओवरहेड कम कैसे हो गए, हमारा रेट तो 100 रुपीज के अकॉर्डिंग 1,50,000 होना चाहिए था, तुम ये फिगर कम कैसे लेकर आ रहे हो? उसने कहा मैम इलेक्ट्रिसिटी के रेट घट गए, अच्छे दिन आ गए हमारे, जो फ्यूल है वो भी कम हो गया है, हमारे जो सुपरवाइजर है उन्हें कहीं सैलरी मिली नहीं तो वो हमारे पास कम रेट पर भी काम करने के लिए तैयार है। तो इस तरीके से कुछ फैक्टर्स थे जिनकी वजह से जो हमारी, अ, ओवरहेड की कॉस्ट है वो कम आई है। तो इसको हम क्या बोलते हैं कि हमने ओवर एब्जॉर्ब कर लिया। हमने क्या किया, ओवर एब्जॉर्ब। अब देखिए हमने सोचा था 150 होगा, हमने इसी के अकॉर्डिंग अपना प्राइस डिटरमिन किया और हुआ कितना 140। तो हमने अपनी तरफ से क्या किया, ओवर एब्जॉर्ब कर लिया, हमने ज्यादा एब्जॉर्ब कर लिया। तो over absorption कब हो जाएगा, जब हमारा बजटेड ज्यादा होगा हमारे एक्चुअल से तो वो कौन सा सिनारियो हो जाएगा, over absorption. और under absorption कब होगा, जब हमारा बजटेड कम होता है हमारे एक्चुअल से। देखो इसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं, आप लॉजिक समझोगे तो आपको समझ में आएगा। हमने कम सोचा था तो ये under absorption हो गया, हमने ज्यादा सोच लिया था हुआ कम है तो ये over absorption हो जाएगा कि हमने ज्यादा सोच लिया था। So this is all about under absorption and over absorption, कि under absorption कब होता है और over absorption कब होता है। आई होप आपको टॉपिक क्लियर हुआ होगा। Thank you.